नमस्कार, Jharkhand में दरोगा की भर्ती आने वाली है, जिसे लेकर पुलिस मुख्यालय से संकेत मिले हैं। बता दें कि पूरे राज्य में 946 पदों पर बहाली निकलने वाली है, जिसकी भर्ती प्रक्रिया संभवतः नवंबर महीने से ही शुरू हो जाएगी। बता दें, यह भर्ती प्रक्रिया जेएसएससी के द्वारा ही ली जाएगी, क्योंकि पिछली बार भी 2018 की भर्ती प्रक्रिया जेएसएससी के द्वारा ही ली गई थी। तो आइए खबर को विस्तार से जानते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, यह हिंदुस्तान का आज ही का पेपर कटिंग है, जिसमें भर्ती प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई है। Jharkhand में जल्द ही दरोगा की बहाली होने वाली है, इसके लिए सूचना जारी होने वाली है। फॉर्म भरने की प्रक्रिया संभवतः नवंबर महीने से ही शुरू हो जाएगी। इसके संकेत पुलिस मुख्यालय के उस पत्र से मिला है, जिसमें जिलावार दरोगा की रिक्तियों की जानकारी मांगी गई है। और यहाँ देख सकते हैं, पूरे राज्य में 946 पदों पर बहाली निकलने वाली है। इसमें 144 पदों पर पूर्वी सिंहभूम में भर्ती होगी। और मुख्यालय से किस जिले में कितने दरोगा के पद हैं, कितने की पदस्थापना है, आबादी और पुलिस की आवश्यकता के अनुसार कितनी संख्या बढ़ाने की आवश्यकता है, साथ ही कितने और दरोगा की आवश्यकता होगी, इसकी जानकारी भी मांगी गई है। यहाँ देख सकते हैं, सूत्रों के अनुसार सूत्रों के अनुसार राज्य में अब तक सिर्फ दो बार ही दरोगा की सीधी नियुक्ति हुई है। वर्ष 2012 में तीन सौ चौरासी पदों पर और 2018 में 2580 पदों पर दरोगा की बहाली हुई थी। इसमें स्पेशल ब्रांच के 480 दरोगा भी शामिल है। इस वर्ष जेएसएससी 946 पदों पर नियुक्तियां निकालेगी। वहीं झारखंड दरोगा भर्ती 2012 में 348 पदों के लिए तथा 2018 में कुल 2580 पदों पर निकाली गई थी। पुलिस मुख्यालय ने गृह विभाग को इसकी रिक्विजन भेजी है, जिसमें कहा गया है कि दरोगा की भर्ती के लिए राज्य कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी को प्रस्ताव भेजा जाए। यहाँ आप देख सकते हैं, पाँच सौ छियानवे की भर्ती रेगुलर नियुक्ति के आधार पर की जाएगी, जिसका इकाइयों में बैकलॉग की 350 रिक्तियां हैं। इन दोनों को मिलाकर कुल 946 पदों पर नियुक्ति होगी। इसके अलावा सार्जेंट के भी खाली पड़े 29 पदों पर बहाली होगी। बता दें, सार्जेंट के कुल 100 पद स्वीकृत हैं। एससी को मिलने वाले 26 आरक्षण में दो पद आदिम जनजाति के लिए आरक्षित किया गया है। वहीं कुल पदों का दो खेलकूद कोटे के लिए भी आरक्षित रखा गया है। महिलाओं के लिए कुल पदों का पांच पद आरक्षित होंगे। इधर जमशेदपुर में वर्तमान में दरोगा के 144 पद रिक्त हैं, जिसकी पूर्ति इस बहाली के द्वारा की जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.